हेलो फ्रेंड्स, आज हम देखेंगे यूपी ITI scholarship के स्कालरशिप के लेटेस्ट अपडेट के बारे में। करंट स्टेटस क्या चल रहा है, कब तक स्कालरशिप आ सकता है हमारा। अगर आप भी आईटीआई के स्टूडेंट हैं या फिर अदर किसी कोर्सेज के स्टूडेंट हैं और उत्तर प्रदेश में आपका एडमिशन है तो आप भी अपने स्कालरशिप का स्टेटस चेक कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं स्कालरशिप का स्टेटस कैसे चेक करेंगे यूपी ITI scholarship का। स्कालरशिप में भी पॉसिबल है कि आपका मार्च के एंड तक आ सकता है। तो देखिए यहाँ UP scholarship ऑनलाइन फॉर्म, फिर देखिए यहाँ से हम चलेंगे ऑफिशियल वेबसाइट पे। फिर देखिए यहाँ थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे। इसके बाद स्टूडेंट, अगर आपका फर्स्ट ईयर है तो आप इस फ्रेश लॉगिन पे क्लिक करेंगे। अगर आपका सेकंड ईयर या थर्ड ईयर कुछ भी है, अगर आपका आईटीआई सेकंड ईयर है तो रिन्यूअल लॉगिन पे। तो चलिए यहाँ पे हम फ्रेश लॉगिन पे क्लिक करते हैं। ठीक, स्टूडेंट फ्रेश लॉगिन, इसमें आप सेलेक्ट करेंगे post matric other than inter student login. अगर आप अदर स्टेट से हैं तो आप ये वाला ऑप्शन क्लिक करेंगे। अगर आप उत्तर प्रदेश से हैं तो थर्ड वाला ऑप्शन क्लिक करेंगे। ओके, हम थर्ड वाला ऑप्शन क्लिक करते हैं। उसके बाद आपके सामने ये सब आता है, डिटेल्स सब भरेंगे। इसमें आप भरेंगे रजिस्ट्रेशन संख्या, इसमें अपना डेट ऑफ बर्थ, इसमें आपका पासवर्ड जो कि स्कालरशिप का फॉर्म फिलअप करते समय आपने बनाया था, और इसके नीचे ये यहाँ पे है आपका कैप्चा कोड। ये कैप्चा कोड आप यहाँ पे फिलअप करेंगे। फिर फाइनली यहाँ से आप सबमिट का बटन क्लिक करेंगे। उसके बाद आपका आएगा खुल करके कुछ इस तरीके का इंटरफेस खुल कर आएगा। देखिए उसके बाद दोस्तों आपका यहाँ पे इस तरीके से कुछ इंटरफेस खुलकर आएगा। यहाँ पे आप देखेंगे कि आपका रजिस्ट्रेशन कब हुआ है, किस डेट में आपने रजिस्ट्रेशन किया है वो दिखाएगा आपका। देखिए आपका हुआ है रजिस्ट्रेशन आपका ए आठ बारह दो हज़ार बीस को हुआ है, ठीक है। और फिर देखिए आपका यहाँ पे फाइनल सबमिशन कब हुआ है, ये आपका कंप्लीटेड है अठारह बारह दो हज़ार बीस को। स्टेटस एट इंस्टीट्यूशन लेवल पे आपका फॉरवर्ड कब है, मतलब आपके इंस्टीट्यूट कॉलेज तो आईटीआई से कब फॉरवर्ड किया गया है, ये सोलह एक दो हज़ार इक्कीस को फॉरवर्ड किया गया है। Verification by district, verification by district welfare officer. देखिए दोस्तों यहाँ ये आपका फोर्थ पॉइंट बहुत ही मेन इंपॉर्टेंट है, यहाँ से फॉरवर्ड होना ज़रूरी है। तो यहाँ से देखिए अभी अभी स्टेटस ये अपडेट हुआ है आपका ट्वेंटी सेवन फरवरी को ये अपडेट हुआ है। कितनी तारीख को हुआ है दोस्तों, ये आपका अपडेट हुआ है ट्वेंटी सेवन फरवरी को अपडेट हुआ है status verified by W D W O mean district welfare officer. अगर यहाँ से इस वाले फोर्थ वाले स्टेप से आपका जो स्टेटस दिखा रहा है सही है तो आप निश्चिंत रहिए आपका स्कॉलरशिप आएगा मार्च के एंड तक।
फिर भी देखिए करेंट स्टेटस में क्या अभी शो कर रहा है आपका करेंट स्टेटस में ये दिखाई दे रहा है कि application form forwarded by institution. तो मीन यहाँ आप श्योर हो जाना चाहिए आपको कि आपका स्कॉलरशिप आएगा, क्योंकि ये देखिए न्यू अपडेट अभी अपडेट हुआ है सत्ताईस को ग्यारह सत्तावन पे। तो ठीक है दोस्तों, इसी तरह आप भी अपना स्कॉलरशिप का रजिस्ट्रेशन नंबर लॉगिन करके चेक कर सकते हैं कि आपका स्कॉलरशिप का क्या करंट स्टेटस शो हो रहा है। तो ठीक है, वीडियो में बने रहने के लिए धन्यवाद दोस्तों आपका। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए, चैनल नए हैं चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।